उत्तर पूर्वी दिल्ली के न्यू उस्मानपुर थाना पुलिस की टीम ने इलाके में लूटपाट करने वाले तीन बदमाशों को गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी के पास से एक देसी पिस्तौल, दो जिंदा कारतूस और अपराध में इस्तेमाल की गई स्कूटी बरामद हुई है। उत्तर पूर्वी दिल्ली के डीसीपी डॉक्टर जॉय टिर्की ने बताया है कि गिरफ्तार आरोपी की पहचान न्यू उस्मानपुर निवासी अब्दुल उर्फ सारिक, अब्दुल उर्फ आसिर और आतिफ उर्फ अट्टू के तौर पर हुई है। डीसीपी ने बताया है कि 27 अगस्त को न्यू उस्मानपुर इलाके में लूटपाट की सूचना मिली थी। TOP STORY ब्यूरो के लिए दिल्ली से रवि डालमिया की रिपोर्ट।